Hello friends, welcome back my YouTube channel MS MATHS, जहां अपलोड करता हूं BSc mathematics and physics related video lecture. So BSc physics solid state में इस वीडियो में बात करने वाले हैं shortcomings of Einstein model of specific heat of the solid. So इससे पहले आपको जो Einstein Modal है उसके बारे में पता होना चाहिए, यानी कि स्पेसिफिक हीट जो होती है सॉलिड के लिए, उसके लिए हमने बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे बना रखे हैं। आप उन वीडियोस को हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, अदरवाइज आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो वीडियोस हैं उनको भी आप देख सकते हैं। तो Einstein Modal जो था उसके बारे में हमने डिस्कस किया, लेकिन मैं अगर आपको स्टार्टिंग से बताऊं कि स्पेसिफिक हीट का सॉलिड के अंदर जो रेज हुआ है, जो उदय हुआ है, मतलब यहाँ पे जो उसके बात हुई है वो सबसे पहले जो डुलोंग और पेटिट जो दो साइंटिस्ट थे उन्होंने सबसे पहले की थी। तो एक्चुअली उनका जो कहने का मतलब था कि वे जो स्पेसिफिक हीट की जो, जो Specific हीट होता है सॉलिड की, जिसको हम सीवी से डिनोट करते हैं। अब ध्यान ये रखना कि मेटल, देखो एक्चुअली गैस के लिए तो CV minus CP, specific heat दो टाइप की होती है, at constant volume and constant pressure. तो गैस के लिए तो इनका डिफरेंस गैस कांस्टेंट आर के इक्वल होता है, बट जब हम सॉलिड की बात करते हैं तो सॉलिड के केस में ये जो होता है वो लगभग एक दूसरे के इक्वल हो जाता है, अप्रोक्सीमेट हम इनको इक्वल लेते हैं, इसलिए हम हर जगह सीवी से ही काम करते हैं अपना, ठीक है। तो जो स्पेसिफिक हीट जो होता है वो किसके इक्वल होता है, du upon dt at constant volume के इक्वल होता है फॉर सॉलिड। अब देखो इस केस में क्या होता है कि जब डुलोंग और पेटिट ने इसके बारे में डिस्कस किया, हमने इस पे एक पर्सनली वीडियो बना रखा है, तो उन्होंने उसमें बताया था कि जो, जो डुलोंग पेटिट की जो अवधारणा थी, जो उन्होंने बताया था, एक्चुअली उनका जो मानना था कि जो सीवी है, ये जो specific heat at constant volume है, ये हमेशा कांस्टेंट रेट, ये मतलब टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट है, टेम्परेचर इस मतलब टेम्परेचर का कोई इफेक्ट नहीं होता इसके ऊपर। तो एक्चुअली डुलोंग और पेटिट ने जो बताया था, अगर आपको ग्राफ के थ्रू समझाऊं, अगर उनके जो लाइक उनका जो, जो मानना था वो हम इस ग्राफ के थ्रू अगर उसको समझें, तो ये जो डॉटेड लाइन आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये डॉटेड लाइन जो है डुलोंग पेटिट के जो उसकी थ्योरेटिकल जो लाइक एजम्पशंस थे उन पे बेस्ड है, ठीक है। हम यहाँ पे कहते हैं कि ये जो थी वो थ्री आर के इक्वल थी। वो कहते थे कि ये टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट है, आप कोई भी टेम्परेचर उठाइए इसकी वैल्यू हमेशा कैसे मिलेगी आपको, कांस्टेंट मिलेगी, ये इस टाइप से चलता जाएगा। ये कांस्टेंट वैल्यू पे बेस्ड था, उन्होंने बताया था डुलोंग पेटिट ने। बट जब इसका एक्सपेरिमेंट किया गया, यानी कि कांस्टेंट वॉल्यूम एंड ये जो टेम्परेचर था, केल्विन में इन्होंने टेम्परेचर लिया, तो जब इसका एक्सपेरिमेंट किया गया तो, तो एक्सपेरिमेंट करने पे हमको कुछ इस टाइप का ग्राफ मिला। एक्सपेरिमेंट करने पे जो ब्लू कलर का ग्राफ देख रहे हैं ये इस टाइप का मिला। अब इसमें क्या हो रहा है कि जब टेम्परेचर Like कम होता है तो ये एक्सपोनेंशियली इस टाइप से डिक्रीज होता है ना, इस टाइप से, और जब बढ़ता है तो धीरे धीरे बढ़ता बढ़ता इस टाइप से बढ़ता है, और एट मेल्टिंग पॉइंट तक ये कांस्टेंट रहता है, यानी कि रूम टेम्परेचर से मेल्टिंग पॉइंट, किसी भी सॉलिड के रूम टेम्परेचर पे जो उसका स्ट्रक्चर होता है, यानी कि जो उसकी स्पेसिफिक हीट होती है, वहाँ से मेल्टिंग पॉइंट तक ये अप्रोक्सीमेट कांस्टेंट वे में चलता है एज डुलोंग पेटिट, यानी कांस्टेंट मतलब वो थ्री आर के इक्वल होता है, but at like but the above the melting point वो जो है वापस थ्री आर से ऊपर की वैल्यू को अटेंड करता है। तो ये जो था डुलोंग और पेटिट, जो, जो डुलोंग और पेटिट भाई साहब ने जो बताया था वो यहाँ पे फेल हो जाता था। तो जो आइंस्टीन भाई साहब थे उन्होंने Einstein Modal एक दिया था, और उस Einstein Modal में उन्होंने क्या कहा था उसके बारे में बात करते हैं। अब इस पे भी आपको देखना तो हमने हमारा प्रीवियस वीडियो बना रखा है, उस पर जाकर आप Einstein Modal को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पे हम उसके शॉर्ट कमिंग के बारे में बात करते हैं, यानी कि जो Einstein Modal के जो फेलियर थे, ठीक है, इसके बारे में हम डिबाई मॉडल के बारे में डिस्कस किया, वो भी आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं। तो डिबाई मॉडल जो है वो आइंस्टीन की कुछ कमियों को पूरा करता है। अब क्या कमियाँ थी हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो Einstein himself recognised the uh, that the assumptions, uh, uh, vibration did not, uh, correspond to the actual facts. तो अब देखो एक्चुअली जो फैक्ट्स जो थे यहाँ पे, उन एक्चुअल फैक्ट्स के बारे में यहाँ पे अगर मैं सीधा सा आपको बताऊँ एक लाइन के अंदर, तो ये इतना था कि जो आइंस्टीन भाई साहब थे उन्होंने क्या किया, एक्चुअली अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, आइंस्टीन ने क्या किया था कि अगर मैं ये एटम्स लेता हूँ इस टाइप से, आप यहाँ पे अगर हम सिंप्लीफाई समझते हैं कि ये एटम का एक स्ट्रक्चर, ये लैटिस पॉइंट होता है, ये एटम आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। अब एक एटम जो होता है वो इस टाइप से होता है, ठीक है, ये इस टाइप से होता है। अब ये एटम, एटम का वाइब्रेशन होता है, तो ये हम इसको एक इलास्टिक स्प्रिंग से हम इसको कनेक्टेड लेट करते हैं इस टाइप से, ठीक है। चलो इस टाइप से हम इसको क्या करते हैं, इलास्टिक स्प्रिंग से हम इसको कनेक्टेड लेट करते हैं। तो अब देखो, अब ये सारे जो है वो आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है, बट आइंस्टीन की जो थ्योरी थी उसके अकॉर्डिंग उन्होंने क्या किया कि एक एटम को उन्होंने लिया, मान लो उन्होंने इस एटम को लिया, तो इस एटम को समझते हैं, चलो इस एटम के बारे में बात कर लेते हैं, इस एटम के बारे में, ठीक है। चलो इस एटम को उन्होंने लिया और उन्होंने क्या किया, इसका एक इंडिविजुअल इंडिपेंडेंट वाइब्रेशन लिया। पर आप समझ सकते हैं कि जब एक एटम क्रिस्टल के अंदर तो बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ एटम होते हैं, तो लाइक बहुत सारे एटम्स होते हैं ना, जो आवोगाड्रो नंबर होता है उसके इक्वल होता है उसमें। तो जब भी हम बात करते हैं इसके बारे में तो एक इंडिपेंडेंट एटम का वाइब्रेशन कंसीडर ही नहीं किया जा सकता, तो उस कंडीशन में ये फेल हो जाता है। तो उन्होंने इस एक के ऊपर, इस एक के ऊपर उन्होंने थ्योरी दी थी और उन्होंने कहा था इंडिपेंडेंट उसका वाइब्रेशन होता है, बाकी इन सबके जो इफेक्ट्स तो थे इसके ऊपर लगने वाले उस इफेक्ट को उन्होंने नेग्लेक्ट कर दिया था। तो एक्चुअल जो इसका मीनिंग था वो ये था कि Einstein Modal में उन्होंने इंडिपेंडेंट ले लिया था, ठीक है, वो यहाँ पर हमने लिखा है पूरा, ठीक है। उन्होंने यहाँ पे जो है इस टाइप से इंडिपेंडेंट लिया था। तो एक्चुअली जो था उनका जो, जो ये मैटर था वो यही था कि भाई उन्होंने इंडिपेंडेंट कंसिडर कर लिया था, जो कि अब देखो हंड्रेड परसेंट ऐसा होता नहीं है, वो एक अंडर द फील्ड आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लिखा है कि the like The particular atom must be very complex end, ठीक है, जो ये, ये होता है वो कॉम्प्लेक्स के फॉर्म में, मतलब बहुत सारा एक, एक आप कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स उसका बना होता है, आ, एक पूरा जाल बना हुआ होता है, उसके अंदर वो फिक्स होता है। तो it is under the field of force thousands of vibrating atom. ये सारे जितने भी आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी इसके एटम्स हैं, ये सारे एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, यहाँ पे अगर हम बात करें इसमें, ये सारे एक दूसरे ये भी वाइब्रेट कर रहा है, ये भी वाइब्रेट कर रहा है, तो इन सबके क्या होंगे, इफेक्ट्स होंगे इसके ऊपर, इसका भी इफेक्ट होगा, इसका भी होगा, तो इन सबके इफेक्ट को उन्होंने नेग्लेक्ट कर दिया था। उन्होंने सिर्फ एक इंडिविजुअल एटम के बारे में कंसिडरेशन की थी जो कि यहाँ पे फेल हो जाती थी, ठीक है। सो द इसके, इसके बीच में जो यहाँ पे लाइक इसके बावजूद in spite that the in spite the fact of the like agreement with the experiment is, is by the no means fact. अब देखो इसका जो यहाँ पे परफेक्ट जो ग्राफ था वो नहीं मिला था, अब समझते हैं कैसे नहीं मिला था। तो हम यहाँ पे सीधा से यहाँ पे इस ग्राफ को समझते हैं। देखो ये हो गया था डुलोंग पेटिट का जो लॉ था उनको फेल करने के लिए, ये वाला जो सेकंड ग्राफ के बारे में बात, ये फर्स्ट ग्राफ हो गया। Now come to the second graph. Second graph में भी ये है, इधर टेम्परेचर चल रहा है, इधर सीवी स्पेसिफिक हीट चल रहा है। तो इस केस में यहाँ पे हम देखते हैं कि डुलोंग पेटिट का जो अकॉर्डिंग टू ग्राफ था वो तो मिलना ही नहीं था, वो तो हमने यहाँ पे एक्सपेरिमेंटली उसको हमने फेल कर दिया था। बट जब आइंस्टीन के थ्रू उन्होंने देखा, समझने की कोशिश की, तो आइंस्टीन ने क्या कहा था, ये जो आप ग्राफ देख रहे हैं यहाँ पे, ये आइंस्टीन ने थ्योरेटिकली समझाया कि भाई इस टाइप से बढ़ेगा, ठीक है। एक्चुअली हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं, इसी को हमने इसमें लेकर आए, पर एक्चुअल में ये भी सही नहीं था, ठीक है। अब देखो यहाँ तक तो हमने इसको कंसिडर किया कांस्टेंट, बट जब इसका लाइक आइंस्टीन का जो कर्व एक्सपेरिमेंटल तो हमको ऐसा मिल रहा था, आइंस्टीन का कर्व जो था उन्होंने कहा था थोड़ा सा ऐसे मुड़ के चलेगा, ठीक है। एक्चुअली ऐसा भी नहीं, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू ऐसी मिल रही थी, पर तो ये वापस क्या हो रहा था, वो फेल हो गया। बिकॉज ऐसा क्यों हुआ, ऐसा इसलिए हुआ, ये थोड़ा सा ऐसे वैल्यू कर्व में क्यों जाती है, कर्व एक्सपोनेंशियली टाइप में हो जाती है, बिकॉज ऑफ दैट यहाँ पे इन्होंने सिर्फ इंडिविजुअल एटम्स लेट कर लिए थे। एक है ना जो उसका लाइक इन्होंने जो हार्मोनिक ऑस्किलेटर लिया था तो वो इंडिविजुअल ले लिया था, उन्होंने कपल्ड हार्मोनिक ऑस्किलेटर नहीं लिया। सीधा सा एक लाइन में अगर आपको लिखना है तो इन्होंने कपल्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर कंसिडर नहीं किया था, ओनली इंडिविजुअल जो हार्मोनिक ऑसिलेटर था उसको, उसको यहाँ पे उन्होंने फाइंड किया, उसकी उसकी एनर्जी वगैरह वो सारी निकाली जो कि हमने हमारे प्रीवियस डेरिवेशन में की है। ओके, फिर कहा कि Einstein like Einstein's expression explain the specific heat curve up to, uh, curve up to criteria, जो इन्होंने क्राइटेरिया दिया था curve up, up to certain point, sorry criteria not certain, ठीक है। इन्होंने कहा था अप टू कुछ सर्टेन पॉइंट तक, देखो सर्टेन पॉइंट तक तो यहाँ पे लाइक इन पॉइंट तक तो क्या हो रहा है वो सही हो रहा था, इन्होंने जो एक्सप्लेन किया था specific heat of the curve at the certain point fails, यहाँ तक देखो कुछ सर्टेन पॉइंट पे वो देखो इतना गैप आ गया इसके अंदर, यहाँ से स्टार्टिंग में ठीक था, फिर थोड़ा हम मान सकते हैं, बट जब लास्ट में गया तो बहुत ज्यादा डिफरेंस इसमें आने लगा, ठीक है। So the it, it fails completely at the extremely low temperature. अब देखो बहुत लो टेम्परेचर मान लो यहाँ तक था तो, तो बुरा ही फेल हो गया ना, यहाँ पे इतना इससे डिस्टेंस हो गई। तो ये यहाँ पे उन्होंने कहा वेयर सी जो है वो टी रेस टू पावर थ्री के यहाँ पे क्या होता है प्रोपोर्शनल होता है, लॉ होल्ड ट्रू, ये वाला लॉ जो होता है यहाँ पे ट्रू होता है, इसको हम कहते हैं डिबाई लॉ, ठीक है। इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। ये जो होता है डिबाई कट ऑफ फ्रीक्वेंसी के टाइप का होता है, इसको like Debye cut off frequency में आगे इसको उस वीडियो में देखेंगे।
और यहाँ पे ये लॉ जो है वो फेल कर जाता है। बस सीधा Shortcoming इतना है, आप इन दो ग्राफ्स को समझ के बहुत इजीली कर सकते हैं कि डुओलोंग पेटिट ने कहा था ये थ्री आर के इक्वल होता है, बट ऐसा नहीं होता है। एक्सपेरिमेंटल वैल्यू ये मिलती है, बट आगे जाके आइंस्टीन भाई साहब ने ये वाला कर्व दिया था जो कि एट लो टेम्परेचर जो था वो कंप्लीटली फेल हो रहा था, ठीक है। बट वो हमेशा क्या करता है, इसकी लाइक इसको हम कह सकते हैं, इसको वो फॉलो करता है। सीवी जो होता है, स्पेसिफिक हीट जो होती है वो टी टू द पावर थ्री के प्रोपोर्शनल होती है। अब ये फॉर्मूला हमने हमारे जो यहाँ पे डिबाई मॉडल है उसमें हमने इसको प्रूफ भी किया है, आप वहां जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। सो आई होप आपको जो पूरा कॉन्सेप्ट्स हैं इसके Shortcoming जो है वो बहुत इजीली क्लियर हो गए होंगे। सो इससे पूरा रिवीजन हो जाता है जितने हमने मॉडल, जितने मॉडल्स पढ़े हैं उन सबका। So thanks for watching my video, keep watching MS MATHS और इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.